भारत की GDP में मचलियों के बिजनस का 4.6 प्रतिशत की हिस्सेदारी है आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बिजनस की मांग कितनी है और इसमें कितना प्रॉफिट है मचली पालने और बेशने का काम भारत के लगबख सभी राज्यों में भारी मात्रा में किया जाता है भारत में 50 प्रतिशत लोग मचली खाते हैं मचली पालन के विवसाय से भारत के ऐसे कई शहर हैं जहां 22 प्रतिशत आबादी इसी विवसाय से अपना पालन पोशन करती है मचली पालन का बिसनस उन इलाकों के लिए फाइदे मन्द है जहां जरने, नदिया, तलाब या पानी की कोई कमी नहीं इस सभी जगाओ पर सुविधा ज़ादा अच्छी मिलती है जिस से मचली पालने का बैपार करना और भी ज़ादा आसान हो जाता है वैसे तो मचली का बिसनस करने के लिए भी आपको कुछ जमीन और चोटे पानी के तालाबों की जरूरत पड़ती है जहां मचलीों को कुछ समय के लिए रख सके इस बिसनस में सबसे अच्छी बात ये भी है कि आपको इसके लिए ज़ादा पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती अगर आप इस काम को करना चाहते हैं और आपका बजट कम है तो आप कम पैसों में इसको शुरू कर सकते हैं और ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं जो लोग इस काम को पहली बार कर रहे हैं या फिर ऐसे लोग जिने इस बिसनस के बारे में कुछ जानते नहीं है उन्हें बता दें कि मचली पालन का बिजनस भारत में जितने बड़ी मातरा में हो रहा है उससे जादा ये दूसरे देशों में किया जाता है मचली से कई जरूरी आहार और फायदे होते हैं जिससे इसकी मांग हर सेक्टर में बढ़ती जा रही है और इसमें आपको प्रॉफिट भी मिल जाता है आजकल तो लोग अपने ही घर के आसपास तालाब या चोटे-चोटे फॉर्म में इस विवसाय को कर रहे हैं और काफी प्रॉफिट भी कमा रहे हैं इसमें सबसे अची बाती है कि लोग कई तरह की मचलिया खाते हैं और इनकी प्रजातियों के हिसाब से मार्केट में इनकी मांग और प्रॉफिट है हर प्रजाती में कोई ना कोई गुण होता है और अपने विशेश गुण के चलते ये मचलिया मारकेट में उसी हिसाब से मिलती और बिखती है कैसे शुरू करें इन्हें पालने का बिजनस कहीं लोगों को मचलियों के बिजनस के बारे में सोचना और उसे शुरू करना एक आसान काम लगता है लेकिन सच्चाई इससे उलट है ये एक काफी जटल काम है क्योंकि इसके लिए आपको काफी सारे काम करने पड़ते हैं ये ने काफी सोच समझकर पूरी प्लानिंग के साथ किया जाता है लेकिन अगर आप इसे अच्छी तकनीक और जानकारी के साथ शिरू करते हैं तो इसमें भविश्य में आने वाली कठनाईयों से आसानी से लड़ा जा सकता है मचली पालने के लिए तलाब बनाना जैसा कि हम सब जानते हैं कि मचली पालने के लिए आपको पानी की जरूरत पड़ती है ताकि उस पानी में मचली के बीज बोकर या मचली के छोटे बच्चों को डाल कर इस काम को शुरू कर सकें इसलिए इस काम के लिए सबसे जरूरी एक तलाब को तयार करना, ध्यान रखें कि अगर आप बिजनस पॉर्पस के लिए मचली पालना चाहते हैं, तो आप इसे बिना तलाब की शिरूर नहीं कर सकते, आप चाहें तो आपके आसपास मौजू तलाब में इस काम को शुरू कर सकते हैं इसके लिए आपके पास की कोई छोटी नदी भी सही रहेगी आप चाहें तो मौसमी तलाब या फिर स्थाई दोनों में से किसी में भी इस काम को शुरू कर सकते हैं मौसमी तलाब वो तलाब होते हैं जो बारिश के पानी में भड़ते हैं और उस पर निर्भर करते हैं लेकिस थाई तलाब में साल के हर महीने में पानी जमा रहता है यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप मौसमी तलाब में मचली डाल कर रखते हैं तो इसमें ऐसी मचली डालें जो काफी तेजी से बड़ी होती है। मचली के तलाब में बीश डालने से पहले इसे अच्छे तरीके से तैयार फर्टिलाइजर से साफ कर लें। और इस चीज की जानकारी ले लें कि कहीं तलाब में कोई रिसाफ तो नहीं हो रहा। तलाब का रिसाफ जानने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि इसमें पानी भर कर तीन से चार दिन तक ऐसे ही रहने दे और जब लगे कि तलाब से पानी निकल रहा है तो मचली डालें अगर ऐसा नहीं है तो अपने तलाब की मरमत करने चाहिए भारत की जलवाई और साव पानी हर तरह की मचली पालने के लिए सही माना जाता है लेगिन इसके बावजूद मचली का वैपार करने वाले लोग मचली की नसल का चुनाव करते हैं इसमें आपके एरिया और वातावरन में पैदा होने वाले मचली आपके पास के लोगों की मां पहले सही पहलू में सोच विचार कर अपना फैसला लें विसे आपको ऐसी ही नसलकी मचली को पालना चाहिए जो आपके एरिया में असानी से पैदा की जा सकती है और जिसकी मार्किट में मांग जादा है इसके अलावा पानी प्रकृतिक सुविधाय सभी संसाधन आदी सब अ मौझूद की में आप चाहें तो कई तरह की मचलियां पाल सकते हैं मचलियों के लिए खाने में क्या दें कई लोग या वैपारी मचली के तलाब को इस तरह से बनवाते हैं कि मचलियों को तलाब के अंदर ही अपना भूचन मिल जाता है मचलियों के तलाब के अंदर के खान तो दूसरा खाना भी आपको देना पड़ेगा मचली पालने के लिए आपको तलाब का बातवरन मचली के हिसाब से रखना होगा लेकिन सkęह पानी पाब यहाँ पूस्ट्रिग खाना भी खिलाना पड़ता है मचली पालन के लिए पिएश लेवल 7-8 सबसे बेस्ट माना जाता है इसके साथ ही आपको मचलियों को नुकसान पहुंचाने वाले शिकारियों जैसे की बगुले, जल, मुर्गी या फिर दूसरे शिकारी पक्षियों और जानवरों से भी बचाना पड़ता है मचली पालने के बाद जब वो बड़ी हो जाएं तो आप उन्हें अपने स्थानी बाजार में बेच सकते हैं वैसे मचलियों के बिजनस में काफी कम मौके होते हैं कि आपको मचलियों को मारकेट तक जाने का मौका मिले ताजी और साफ मचलियों को असानी से उची दामों में बेचा जा सकता है इसके साथ ही भारती मचलियों की विदेश में भी भारी मांग है इसलिए आप जाहें तो अपने मचलियों को अंतराश्वी बाजारों में बेचने के लिए भी नर्यात करा सकते हैं लेकिन शुरुआत में पास के बाजारों में मचली बेशना आपके लिए और आपके पच्छ के हिसाब से सही रहेगा.